जय हिंद एवरीवन। सो आप सभी का जो air force phase 2 है उसकी जो प्रक्रिया है वो चालू हो गई है। तो मैं एक नॉर्मल से रिक्वेस्ट करूँगा कि जिन भाई का या बहन का फेज़ 2 पार हो जाएगा, ठीक है, आप अपना रिव्यू ज़रूर दें, क्योंकि उन उससे दो चीज़ होगा। एक मेरा हेल्प होगा, मैं वीडियो बनाऊंगा, मुझे व्यूज़ मिलेगा, मुझे सब्सक्राइबर मिलेगा, ठीक है, नॉर्मल सी बात है। और जो और जो होगा कि मैं दूसरों को भी इन्फॉर्मेशन दे पाऊँगा, जिससे और भी जो लड़के हैं, जो लड़कियां हैं, जिनका एयरफोर्स है, उनको भी थोड़ा सा मदद मिलेगा, ठीक है। मेरा भी हेल्प होगा, बाकी को भी होगा, जो चीज़ें जेन्युइन है। तो इस वीडियो में नॉर्मली मैं जीडी के बारे में थोड़ा सा बताऊंगा। जैसे एक आलोक नाम का भाई है, उसने मुझे ईमेल किया था, और एक भाई है उसका नाम मुझे याद नहीं आ रहा, वो उत्तराखंड से था, उसने भी मुझे मैसेज किया था। तो मैं एक छोटी सी चीज़ बता दूं कि आप ऐसा सोच के ही मत जाओ कि आपको जो वहाँ पर टॉपिक मिलेगा वो आपके लिए जाना पहचाना होगा, ठीक है। आप ऐसा हो सकता है कि आप 20-30 टॉपिक पढ़ के गए हो, लेकिन वहाँ पर जो आपको टॉपिक मिला है वो एकदम अननोन है आपके लिए, ठीक है, तो भी आपका क्लियर हो जाएगा। क्योंकि मैं तो एक भी टॉपिक तैयार करके नहीं गया था, जो मिला था उसको सुना भी नहीं था पहले। मेरे टाइम मुझे जो मिला था वो था डिजिटल इकोनॉमी। ऐसा भी नहीं कि कोरोना के बारे में बोल दिया तो हाँ थोड़ा बहुत तो है ही बोल देंगे। डिजिटल इकोनॉमी कुछ माथा में आ ही नहीं रहा कि बोले क्या लिखे क्या, ठीक है। तो यही मैं चीज़ बोल रहा हूँ कि आप ऐसा सोच के मत जाओ कि आपके लिए आप, आप ये माइंडसेट बना के जाओ कि अननोन टॉपिक भी अगर मिल गया तो भी मैं क्लियर कर दूंगा। तो इसके लिए क्या चाहिए, भरोसा चाहिए, कॉन्फिडेंस चाहिए, ठीक है। तो इंट्रोडक्शन में क्या बोलना है, कैसा बोलना है, ये एक, एक शॉर्ट वीडियो के माध्यम से मैं बता चुका हूँ ऑलरेडी, जो 3-4 मिनट का वीडियो आप देख सकते हैं, ठीक है। इस वीडियो में नॉर्मली बताऊँ कि जो लड़के ये सोच रहे हैं कि भाई अगर टॉपिक अननोन आ गया तो कैसे टैकल करूँ, कुछ नहीं, मैं बस इतना बोलूँगा कि आपको तो ये पता है कि वो लोग टॉपिक पढ़ के सुनाएंगे, और बहुत लोग ये कमेंट करते हैं कि भाई वो टॉपिक क्या नाम बताते हैं, तो ज़रूर बताते हैं, टॉपिक का नाम वो बताएंगे, उसके बाद टॉपिक को पढ़ेंगे, आराम से पढ़ेंगे, हाँ एक बार ही पढ़ेंगे। इसलिए आपको सुनना अच्छा से पड़ेगा, बी ए गुड लिसनर। बिना सुने बहुत जन कुछ भी बोल देता है, भाई सुन तो लो, सामने वाला बोल क्या रहा है पहले सुन लो, समझ लो। इसलिए जब वो लोग, जब कमांडिंग ऑफिसर जो वहाँ के रहेंगे, जब वो टॉपिक पढ़ के सुनाएंगे ना, उस टाइम पे अच्छा से सुनना, कुछ भी इधर उधर का मत सोचना, सुनना, आराम से सुनना और समझना, ठीक है। अगर आप अच्छा से सुनोगे ना तो आप फिर भी आप में इतना आ जाएगा इन्फॉर्मेशन कि आप ठीक से लिख पाओ और ठीक से बोल पाओ, ठीक है। इसलिए टेंशन नहीं लेना है, एक्सपेक्ट यही करना है कि अननोन टॉपिक ही आएगा, ठीक है। अगर कोई जाना पहचाना टॉपिक आएगा तो, तो आपका लक साथ दे दिया, लेकिन यही मान के चलो कि अननोन टॉपिक आएगा, ठीक है। इसलिए कोई घबराना नहीं है, क्लियर हो जाएगा भाई, एकदम बोल रहा हूँ मैं, क्लियर हो जाएगा, कॉन्फिडेंस में रहो, ठीक है। और खुद में सेल्फ डाउट मत रखो कि करूँगा या नहीं, सकूँगा या नहीं, हो पाएगा या नहीं, ये सब मत सोचो, क्योंकि सेल्फ डाउट है ना, सेल्फ डाउट में बहुत चीज़ में दिक्कत आ जाता है, इसलिए डाउट मत करो खुद को, ठीक है। कॉन्फिडेंट रहो, कॉन्फिडेंट रहो, ठीक है। अच्छा से सुनना, आराम से लिखना।
बोलने के टाइम में अपना इंट्रोडक्शन ठीक से देना, ठीक है, और टॉपिक के बारे में ज़्यादा कुछ भी ना बोल पाओ तो एटलीस्ट कुछ भी बोलो, लेकिन दो मतलब ऐसा बोलो कि हाँ सब, सब लोग सुन पाए। अपना जो वॉइस है उसको भी ठीक से रखना, डीप रखना थोड़ा सा, ऐसा नहीं कि एकदम डर से बोल रहे हो, मतलब जान होना चाहिए आवाज़ में, ठीक है, इस हिसाब से बोलना, बाकी क्लियर हो जाएगा, कोई चिंता वाली बात नहीं है। फिर से मैं कह रहा हूँ, किसी को कोई भी डाउट हो तो दो ईमेल आईडी दिया हुआ है मेरे ईमेल पे, आप मुझे मेल कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, good bye and take care.